नमस्कार आप देख राष्ट समाचार नई दिली में 20 अक्टुवर 1923 को पीएज़डी चेम्बर ओफ कॉमर्स एंड इंडस्टी द्वारा समर्थित बैरेट डिवलोप्मेंट्स पीलसी के सहयोग से आयोजीत बेनहम एंड रिफ्स लंदन प्रोपटी शो का एक शांदार आयोजन सफलता पुरुवक किया गया जिसमें उपस्तित लोगों को शिर्स अस्तर के स्रिंखला का पता लगाने का एक अनुठा अफसर परदान किया गया जिसमें संपतियों और संपन लंदन रियल स्टेट बाजार में लोग सही तरीके से जानकारी प्राप्त कर सके कारिक्रम में बैरेट डिवलोप्मेंट्स पीलसी के अंतराष्टिय विक्री और विपनन निदेशक अस्टूर्ट लेलसी बेनहम एंड रिप्स की प्रवंदक निदेशक अनिता मेहरा पीएशडी चेंबर अव कॉमर्स एंड इंडस्ट्री के उप महासचीव नवीन सेष ने अपनी उपसित दर्जी कराई बता दे कि बेनहम एंड रिप्स लंदन के सबसे पुराने स्वतंतर सौमित वाले संपत्ती किराय और विक्री एजेंटों में से एक है जिसे लंदन के परमुक्ष हित्रों में आवासिय विक्री में विशेसक ज्यान है लंदन के विभिन अस्थानों में दस से अधिक परियोजनाओं और पुरा होने के विभिन चरनों के साथ बेनहम एंड रिप्स इंडिया लंदन के समपत्यों के सबसे बड़े पोटफोलियों में से एक को बेचने के लिए जिम्मेदार होगा साथ ही वीडियो के माध्यम से लोगों को समझाया गया वैराट लंदन के अंतराष्टिय विक्री और विपन निदेशक अस्ट्वर्ट लेंसी ने कहा भारतिय बाजार में एक दसक से अधिक से अनुभब के साथ हमारे छेत्रिय साजेदार वेनहम एंड रिप्स उन भारतिय घर खरीदारों की बढ़ती मांग पर रण निती सलाह परदान करेंगे जो अपने घरों में विविज़ता लाना चाहते हैं वेनहम एंड रिप्स की प्रवंदक निदेशक अनिता महरा के नित्रत वाले टीम वेनहम एंड रिप्स की सफहलता के पीछे प्रेरक शक्ती रही है वह टिपनी करती है भारतिय खरीदार मुख रूप से उच मासी किराय और मजबूत पुंजी विर्दी के साथ निवेश प रिपने प्रव यह प्रूप विर्व भी आपिस प्रूप स्थेम और वीज खरी आप की साथ हैंड़ सेवय बूहन जाराव झाल प्र फेवेश को रूप रूप लोप रिप्सप्रेश की खरों की सूप से में रूप रिवेशग की बाएंड प्राव नूप रूप की सिर र अराव खरोड, अजराव चारी को लिंट हैं में निए बन्जारा हैं और 60 कि के जाय है को आपके बन्जाब तूब ए डिए लिए इन पैस इन पाइड रोगद को हादा वाय पायां हो इंट, आप है प्रकूश कुछ तू हो इन की के अषूर ने कि अगडिया तूब कर द कि अच्षब ऑप एलिघिए के अच्टिए भूल थाफ विसलेघन हैं, वेखने को सिरिदे पर बूला सवाथ अच्टिजन भीकलिव फ्रीकिन वर विन एव चलिवा ऑनाशब तर कि अन्नाल हैं, वेखने वर आी एंविकला चींव को से इलेज़ को ये लिद देखने हैं, वे बेंहें चुछ व्योट जाबान दिटादी इंगी कि अशूल जाब मैं तरह बीने ने को फिर्टेस्टे ने क्या है पूल अ C फ्राष्यण वेरूप्ते में वे थे ठhorn six थी एक बेंग enhance रिट्वेस्ट ग्रॉट पारारै की एक ड्रावचा। in terms of this. So the London property market is established for hundreds of years it's got a huge rich wealth of culture of education of health care finance and many many different elements that make it a very very special leading global city many other cities are seeing accelerated growth and ups and downs in their property markets but the London market is fundamentally strong and generally will double every 10 years the value of the properties so yes there are peaks and troughs but if we look at the data over the last 30 or 40 years then it's generally doubled every decade. Today I arrived from London the company we work for I own is known as Benham and Reeves residential lettings. Benham and Reeves has been established for over 60 years with branches in 12 different countries and 14 cities we have in Delhi and Mumbai we are very keen to progress with the Indian market Indian people buying a property in London for safety for security as an investment and if their children are going to study over there or as a second home or just purely as an investment this is what we're here for. How does the how does the real state market of London compare to the other global state market in terms of this? Well you cannot compare London with any other city there's only one London where the world and the wife want to own a piece of London property London property is so much in demand whenever whenever there are crisis in the world everybody flops to London when we look at Middle East a lot of Middle Easterners have bought themselves property in London they might be selling to the world Dubai properties or UAE or Middle East but they themselves invest big way in London so we have people from all over the world from China from Middle East from Hong Kong from Singapore another big factor for attracting people to buy property in London because London is a big educational hub everybody wants to send their children to study over there if you look at the world leaders majority of the world leaders have studied in London in Oxford or Cambridge a lot of prime ministers a lot of world leaders have come from education in UK